हेलो फ्रेंड्स, हम बात करेंगे यहाँ पर अडानी रिन्यूएबल या फिर आप अडानी ग्रीन के नाम से इस शेयर को क्या करते हो जानते हो। तो अडानी ग्रीन यहाँ पर करती क्या है, एज वेल एज इस शेयर में हुआ क्या है कि एक अच्छी खासी गिरावट हुई, अच्छे खासे फिर नीचे से भागी भी और अगेन यहाँ पर अब गिरता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर एग्जैक्टली क्या करना चाहिए, जो लोग ऊपर के लेवल पे फंसे हैं, इस लेवल पे, इस लेवल पे, अलग-अलग लेवल्स पे फंसे हुए हैं, उन्हें यहाँ पर क्या करना चाहिए, एज वेल एज जो यहाँ पर ले, ले रखे हैं या फिर जो यहाँ पर लिए हैं उन्हें क्या करना चाहिए, सब चीज का आंसर इस पर्टिकुलर वीडियो में आपको मिलता हुआ नजर आएगा। तो अडानी रिन्यूएबल की बात करूं, ADANI ENERGY की बात करूं, अडानी ग्रीन की बात करूं, तो यहाँ पर क्या है, जब ये ग्रीन ग्रीन की बातें हुई थी उस टाइम जितने भी ग्रीन से रिलेटेड, रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड जितने भी स्टॉक्स थे भागे और एक मल्टी बैगर रिटर्न्स देते हुए नजर आए, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। शेयर में बीच बीच में नेगेटिव न्यूज भी आ रही है, कभी यहाँ पर लोन जो इन्होंने अभी बताया था कि हमने प्रीपेड कर दिया है, वो एक नेगेटिव न्यूज कल पता चली कि यहाँ पर वो भी धोखा था। दूसरी न्यूज आती हुई दिखाई दे रही है, ओके, अडानी से रिलेटेड अलग-अलग कभी हिंडनबर्ग की रिपोर्ट, तो वो एक कुछ, कुछ ना कुछ इफेक्ट डाल रही है। नीचे इतनी चीजें गिर गई एक साथ ड्रास्टिकली, तो उसका एक जंप था जिसे कहते हैं डेड कैट बाउंस। ओके, जब चीजें आप बॉल को यहाँ पर गिरोगे तो बॉल क्या होगी, चीजें गिरेगी, गिरने के बाद एक बिल्कुल ही नीचे जाते के एक थोड़ा सा जंप देगी, जंप देने का फिर दोबारा नीचे आएगी, और इस तरीके से करते करते क्या, क्या होगा, नीचे पड़ी ही रह जाएगी अगर आप वहां पर दोबारा उछाल नहीं होगा। तो इस तरीके से चीजों को क्या करना है, एनालाइज करना है। जब तक आप उस चीजों को एनालाइज नहीं करेंगे तो चीजों इस तरीके से काम नहीं करेगी। तो एनर्जी की बात करें, बिजनेस मॉडल बिल्कुल बेहतरीन है, लॉन्ग टर्म का प्रोस्पेक्टस जिनका है, जिनके जो पांच साल दस साल दो हज़ार तीस का वेट कर सकते हैं, they can be hold this, this kind of stocks, जैसे uh, Adani green power as well as यहाँ पर रिलायंस से रिलेटेड जो स्टॉक्स है या फिर जो टाटा से रिलेटेड स्टॉक्स है, ऐसे स्टॉक्स तब काम आते हुए दिखाई देंगे। बीच में एक बार जंप आनी थी वो आ गई। हर एक स्टॉक मैं आपको बताता हूँ चार स्टेजेस में चलते हैं। ओके, यहाँ पर आप देखेंगे तो ये स्टेज वन थी, ये स्टेज टू थी जहाँ पर पैसा बनता हुआ नजर आता है, आपको वो चीजें चुननी आनी चाहिए। स्टेज थ्री और स्टेज फोर यहाँ पर एक साथ ही आती हुई दिखाई दी। तो अगर आप इन चीजों को देखने में, इन चीजों को समझने में यहाँ पर आप कर लेते हो, इसमें मास्टरी कर लेते हो इन स्टेजेस में, तो यहाँ पर पैसा आपका बनता हुआ नजर आएगा। बट अगर आपको नहीं आता, आप केवल आंख बंद करके जब चीजें गिर रही है तो आप यहाँ पर तो खरीद रहे हो, चीजें भाग रही है तो, तो खरीद रहे हो, आपको पता ही नहीं है कि कहाँ पर पैसा लगाना है, कहाँ पर एग्जिट होना है। तो यहाँ पर आपका स्टॉक मार्केट में रहना मतलब आप अपने पैसों पे जुआ खेल रहे हो और कहीं ना कहीं आपको लॉस होता हुआ नजर आएगा। तो उसी को ओवर करने के, कम करने के लिए हमने एक कोर्स भी डिजाइन किया है जिसमें technical research, fundamental, basics to advance, रिस्क मैनेजमेंट की किस तरीके से रिस्क को मैनेज किया जा सकता है। तो देखो रिस्क को मतलब मैं आपको बताता हूँ, देखिए कोई भी शेयर यहाँ से आप देखोगे, एग्जाम्पल लेता हूँ, देखिए तेरह परसेंट गिरा तो उसको क्या है, उसको अगर ब्रेक इवन पे आना है तो उसे कितने परसेंट के रिटर्न चाहिए, उसे लगभग लगभग पंद्रह सोलह या सत्रह परसेंट के रिटर्न चाहिए। देखो पंद्रह परसेंट के रिटर्न चाहिए। बट अगर यही रिस्क आप देखते हो कि बढ़ता जाता है, जैसे छियालीस परसेंट हो जाता है, तो उसे कितने परसेंट के रिटर्न चाहिए, उसे अट्ठासी परसेंट के रिटर्न चाहिए। और अगर ये शेयर जैसे गिरते गिरते आपने देखा होगा कि बहुत सारे शेयर गिर जाते हैं, तो देखो नाइन्टी, नाइन्टी परसेंट तक भी गिरते हुए नजर आते हैं। तो नाइन्टी परसेंट का मतलब पता है क्या है, नाइन्टी परसेंट का सीधा मतलब है कि ग्यारह सौ परसेंट के रिटर्न चाहिए या एक हजार परसेंट के रिटर्न चाहिए आपको ब्रेक इवन पे आने के लिए। तो आपको वो चीजें क्या है समझनी होगी। अगर आप वो चीजें समझोगे तो याद रखिए पैसा बनता हुआ नजर आएगा, और अगर आप वो चीजें नहीं समझोगे तो फिर मतलब नहीं बनता, फिर तो आप यहाँ पर तुक्का मार रहे हो, यहाँ पर अंधेरे में तीर चला रहे हो। देखो ये भी सत्तर परसेंट गिरा है, अभी भी, अभी की बात कर रहा हूँ, तो अभी भी दो सौ छह, छब्बीस परसेंट के रिटर्न की जरूरत है। तो इस चीजों को समझना है, तो ये चीजें हम यहाँ पर बताते हुए नजर आते हैं किस तरीके से इस चीज को मैनेज किया जा सकता है, वो हम यहाँ पर बताते हुए नजर आते हैं। तो double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, इन नंबरों पे कॉन्टेक्ट करके आप कोर्स ले सकते हैं। सत्रह हजार पाँच सौ फीस है, पंद्रह हजार ये ओल्ड फीस थी, अब सत्रह हजार पाँच सौ है। थ्री मंथ्स की प्रैक्टिकल लर्निंग, ऑनलाइन नोट सब चीज यहाँ पर दिया जाता है। एक बार कोर्स कंप्लीट हुआ तो याद रखिए बेहतरीन पैसा आप मार्केट से समझ, अ, कमाते हुए नजर आएंगे। फीडबैक वीडियो देख सकते हैं, हमारे स्टूडेंट ने यहाँ पर डाली है, फीडबैक वीडियो आपको यहाँ पर मिलती हुई नजर आएगी। एज वेल एज आपको पता है हमारे WhatsApp group चलते हैं, जिनका पोर्टफोलियो बड़ा है, अ, चार लाख, पांच लाख, दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख, पचास लाख, वो क्या कर सकते हैं, कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और कॉन्टेक्ट करके हमसे यहाँ पर कॉन्टेक्ट करके अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। रिस्क मैनेजमेंट के साथ हम चीजें यहाँ पर फॉलो करेंगे। बाकी आ, हमारा WhatsApp group चलता है जिसमें हम यहाँ पर क्या बताते हैं, यहाँ पर बताते हैं कि अच्छे स्टॉक्स कौन से हैं, कहाँ पर आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। मार्केट गिरेगी तो सारे स्टॉक्स गिरेंगे, बट जब मार्केट भागेगी ना तो आपको ये रिटर्न मिलते हुए नजर आएंगे। देखिए आज का है four percent, six percent, eight percent, six percent, eight percent, seven percent, five percent, five percent. यहाँ पर देखिए ये five percent, four percent, four percent, nine percent, five percent, five percent, forty percent sofa, five percent. तो इस तरीके से ये स्टॉक्स भागते हुए नजर आएंगे। अगर ऐसे स्टॉक्सों में इन्वेस्ट करोगे तो पैसा बनेगा। मार्केट गिरेगी ऑब्वियसली बात है, सारे स्टॉक्स गिरेंगे तो हम भी नहीं बचेंगे एक दो स्टॉक्स को छोड़ के। बट जब भागेगी तो सबसे पहले हमारे स्टॉक्स भागेंगे। तो यहाँ पर एक हजार रुपए पर मंथ में आप ऐड हो सकते हो। एक महीने की फीस है, पर एक महीने तक स्टॉक्स मिलेंगे बेहतरीन। और एक महीने के बाद ओके, जब हम बात करेंगे एक महीने बाद तो ये फीस बढ़ने वाली है, दो हजार रुपए पर मंथ यहाँ पर फीस को होने वाली है। वहां पर आप उस तरीके से फिर आप डील करिएगा। तो यहाँ पर आप चाहो तो ऐड हो सकते हो और कम पैसे में आप अच्छे अच्छे स्टॉक को ले सकते हो। और एक बार पैसा दिया, एक बार आपने ग्रुप को ज्वाइन किया तो अच्छा पैसा बनता हुआ नजर आएगा। अडानी ग्रीन की हम बात करें, अच्छा खासा बिजनेस मॉडल है, ऑलरेडी मैं आप बता चुका हूँ, लार्ज कैप कंपनी है। बट पीई की बात करें दो सौ चौबीस का पीई है, ओके, साथ ही यहाँ पर सात सौ सत्तर परसेंट का डेट है। डेट देखिए, पीई देखिए कि कंपनी का डेट इतना सारा है, भरा हुआ है, कंपनी का पीई दो सौ चौबीस का चल रहा है, इंडस्ट्री का सत्रह का है।
तो क्या ये जस्टिफाई कर पा रहा है? तीन हजार से शेयर आठ सौ रुपए पे आ गया है, फिर भी चौबीस, दो सौ चौबीस का पीई है। ओके, यहाँ पर इंट्रिंसिक वैल्यू पिचासी के आसपास की है केवल। यहाँ पर प्रमोटर्स ने चार four point three six percent के शेयर रख रखे हैं। बाकी हम देखें तो कंपनी की यहाँ पर अर्निंग देखिए उन्नीस सौ बढ़ रही है, रेवेन्यू बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। कंपनी का प्रॉफिट तो यहाँ पर देखिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट ईयरली बेसिस पे कम हो रहा है, क्वार्टरली बेसिस पे कम होता जा रहा है। यहाँ पर देखिए क्या यहाँ पर अदर इनकम ज्यादा आई है, इस वजह से यहाँ पर क्या होता हुआ नजर आया है कि यहाँ पर प्रॉफिट बढ़ा है। अदरवाइज ईयरली बेसिस पे देखोगे तो कम होती ही नजर आ रही है। जब प्रॉफिट कम होता हुआ नजर आ रहा है, ओके, यहाँ पर मार्जिन्स कम आते हुए दिखाई दे रहे हैं। देखिए मार्जिन्स की वजह से चीजें गिरती हुई नजर आती है। मार्जिन्स जब बेकार आ रहे हैं, जब ये सब चीजें बेकार आ रही है तो 226 224 का जस्टिफाई कैसे कर पाएगी, इस चीज को आपको समझना है। इसलिए यहाँ पर चीजें बताई जाती है कि ऐसा चीजें खरीदनी है जहां पर वैल्यू नजर आए, जहां पर वैल्यू आप देखेंगे, जहां पर चार्ट देखेंगे, जहां पर फंडामेंटल देखेंगे और इस चीज को जब समागम करेंगे तो पैसा बनता हुआ नजर आएगा। वो ये कोर्स बताता है कि किस तरीके से इन चीजों को समागम करके आप यहाँ पर पैसा कमाते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो ये पूरा का पूरा देखिए इसके फंडामेंटल्स खराब होते हुए नजर आ रहे हैं और मुझे नहीं लगता कि अभी एटलीस्ट एक साल तक कुछ फंडामेंटल जाने वाले हैं, और एक साल तक फंडामेंटल नहीं आने वाले तो मतलब क्या है, तो ये मतलब है ये डेड कैट बाउंस थी, चीजें नीचे आएगी और जैसे ही 420 को भी क्रॉस करेगी तो शेयर शायद आपको दोबारा से यहाँ पर 300 रुपए तक यहाँ पर आता हुआ दिखाई दे सकता है। ईयरली बेसिस पे कंपनी ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, घाटे से कंपनी प्रॉफिट में आई है, ये एक काबिल तारीफ वाली बात है। ओके, तो लॉन्ग टर्म क्या दिखाई दे रहा है, लॉन्ग टर्म यहाँ पर अच्छा दिखाई दे रहा है। कंपनी की यहाँ पर देखिए यहाँ पर तीन सौ तीन हजार सैंतीस सौ करोड़ के आसपास के रिजर्व है, बट बावन करोड़ बावन हजार करोड़ के यहाँ पर क्या है बोरोइंग है। यहाँ पर वर्किंग प्रोग्रेस में कंपनी ने बीस हजार खर्च कर रखे हैं, जिसका फायदा आने वाले टाइम में होगा। इन्वेस्टमेंट कंपनी ने कर रखा है, कैश कंपनी के पास थोड़ा बहुत है, बट बोरोइंग भी एक चिंता है। क्यों? क्योंकि बोरोइंग की अगर बात करो तो साल में देखे, साल में ये कंपनी 2200 करोड़ रुपए, 2600 करोड़ रुपए क्या कर रही है, इंटरेस्ट में पे कर रही है, ओके, बैंक्स को पे कर रही है। तो ये चीजें नेगेटिव बातें यहाँ पर चलती है। जब तक बोरोइंग कम नहीं होगी तब तक कंपनी प्रॉफिट में नहीं दिखेगी। प्रमोटर्स की होल्डिंग 60% की है, घटती हुई नजर आ रही है। इसका 2020 में 75 था, अब 60 रह गया है। ओके, एफ आई जहाँ इक्कीस परसेंट थे वहाँ 15 रह गए हैं और अभी बेचा है तो यहाँ पर और कम हो जाएंगे। डीआईएस की बात करें, डीआईएस शायद थोड़ा बहुत इन्होंने खरीदा होगा। पब्लिक की बात करें, पब्लिक के पास यहाँ पर 22% के शेयर है, उसमें भी कुछ लोगों के पास शेयर है। तो अभी ये जब अपडेट हो जाएगा तो चीजें और समझ में आएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए कुछ लोगों ने प्रमोटर्स ग्रुप ने खरीदा है, बट यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर दो मार्च को यहाँ पर खरीदारी करी है, बाई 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 बाई, जब नीचे आ गया था तब खरीदारी करी है। बट उससे पहले देखोगे तो यहाँ पर अच्छी खासी क्वांटिटी एसबी अडानी फैमिली ने यहाँ पर आप देखेंगे 2 मार्च को ही 55 लाख सॉरी पाँच करोड़ छप्पन लाख शेयर यहाँ पर बेचते हुए नजर आए थे 505 के भाव पे। तो चीजों को समझो, चीजों को यहाँ पर ध्यान दो और अगर उस तरीके से काम करोगे तो पैसा बनेगा, नहीं करोगे तो यहाँ पर फिर हमेशा बार बार यहाँ पर केवल लॉस ही आपको झेलना पड़ेगा। हमेशा ऊपर के लेवल पे फंसोगे, कभी नीचे के लेवल पे लोगे तो नहीं निकल पाओगे, ऊपर के लेवल पे नहीं लोगे तो यहाँ पर नहीं निकल पाओगे। ओके, और ले भी रहे हो, प्रॉफिट हो भी रहा है, फिर वो तुक्का है। दैट्स इट, सिंपल सी बात है। यहाँ पर ये पढ़ाई की वाली बात है, यहाँ पर सीखने वाली बात है। तो यहाँ पर हम टेक्निकल की बात करें, स्टेज फोर चालू है। स्टेज फोर का मतलब क्या है? फॉलिंग नाइफ, मतलब गिरता हुआ नाइफ है और उसे अगर आप बीच में कहीं पकड़ोगे, अगर सही तरीके से सही जगह पर पकड़ लिया तो चांदी, नहीं पकड़ पाए तो आपके हाथों को चीरता हुआ क्या करेगा, खून निकाल देगा आपका। तो सेम इसी तरीके से हम बात करें तो चीजें नीचे आती हुई दिखाई दे रही है। एक था यहाँ पर ऊपर गई, बट ये मैं ऐसी चीजों को नहीं मानता, ये डेड कैट बाउंस होती है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी कोशिश हुई थी, यहाँ भी कोशिश हुई थी, यहाँ भी कोशिश हुई है। मैं इसे डेड कैट बाउंस मानता हूँ कि यहाँ पर चिड़िया को, जो बिल्ली को गिराया गया एकदम छत से, फिर वो थोड़ी सी यहाँ पर कूदी और कूदने के बाद फिर मर गई। तो जैसे ही इस लेवल को तोड़ेगी, ओके, जो लगता है मुझे थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन करेगी, अगले क्वार्टर के रिजल्ट आएंगे जो कि इसे नेगेटिव दिखाएंगे और यहाँ पर शेयर फिर तीन सौ, तीन सौ के लेवल को आने के लिए तुरंत तैयार हो जाएगा। कंसोलिडेशन होगा, अगर अच्छे थोड़े बहुत अच्छे भी रिजल्ट आ गए तो यहाँ पर सालों तक कंसोलिडेशन होने वाला है। फिर स्टेज वन चालू होगी जो कि कंसोलिडेशन में जाएगी, फिर स्टेज टू चालू होगी जहाँ पर अच्छा पैसा बनता हुआ नजर आएगा। तो अभी लेने का कोई फायदा नहीं है, जो यहाँ पर ले रहे हैं, जो स्मार्ट बन रहे हैं, अडानी कहीं नहीं जाने वाला, अडानी जाने कहीं नहीं वाला। बट स्टॉक्स की चाल अलग रहती है, ओके, बिजनेस की चाल अलग है, बिजनेस अलग मैटर करता है और स्टॉक्स की चाल अलग है। सो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करें, एज वेल एज इन नंबरों पे कांटेक्ट करके आप WhatsApp group as well as हमारे कोर्स को कर सकते हैं। फीडबैक वीडियो देख लीजिए, दो वीडियो आ चुकी है, उन वीडियो को देखिए ताकि पैसा बने। So thank you so much, God bless.